क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं। कह रहा है परवलयाकार के रूप में झूलते हुए किसी पुल के मीनार के शीर्ष सड़क से 30 मीटर की ऊंचाई पर परस्पर 200 मीटर अलग है। चलिए इसका फिगर पहले बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे समझो किस तरह से ये बन रहा है। चलिए, अच्छा ये क्या है, पलवा परवलयाकार रूप में झूलते हुए पुल की मीनार है। चलिए तो ये हम लोग एक काम करते हैं, इसको एक्स, यहाँ पे एक्स डैश और यहाँ पे ये आपका वाई है और नीचे वाई डैश है। अच्छा कहाँ से जा रहा है, यदि केब केबिल पुल के केंद्र पर सड़क से, सड़क पथ से पांच मीटर की ऊपर है, पांच मीटर ऊपर है, पांच मीटर ऊपर है, यानी यहाँ से पांच मीटर ऊपर से यहाँ से ये आपका पुल जा रहा है, पुल का ऊपर का जो टावर है इस तरह से ऐसे जा रहा है, ठीक है, परवलय के आकार का। और यहाँ पे क्या है जी, तो 30 मीटर ऊंचाई पर है ये, यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई 30 मीटर है, इधर भी 30 मीटर ले लो और इधर भी 30 मीटर ऊंचाई ले लो। पुल पे ऐसे होता है ना जी, ऊपर से जो केबल टंगा होता है। चलिए तो यहाँ से यह 30 मीटर की ऊंचाई पर है, यहाँ से भी आपका 30 मीटर की ऊंचाई पर है, ठीक है। चलिए 30 मीटर की ऊंचाई पर है और टोटल कितना है, 200 मीटर, यानी कि 100 मीटर इधर हो जाएगा और 100 मीटर आपका इधर हो जाएगा, ठीक है। अब फिर आगे क्या आ रहा है, 5 मीटर के ऊपर पे, फिर तो मध्य से, मध्य से यानी कि यहां से, यहां से 30 मीटर की दूरी पर सड़क के पथ से जुड़ने वाले समर्थक तार की लंबाई निकलने, मतलब यहां से 30 मीटर इधर आइए, यानी यहां आ जाइए, तो यहां से एक समर्थक तार जो ऊपर की ओर लगा रहता है, सपोर्टेड, सपोर्टेड वायर लगा रहता है ना साइड से पुल में, देखते हैं ना जी, तो इसी पुल के तार की लंबाई निकलने, इसी तार की लंबाई, तो इस तार की लंबाई एल मान लिए, तो यहाँ का नियामक कितना हो जाएगा, तीस कॉमा एल ना, क्योंकि ये आपका मध्य बिंदु होगा ना, तीस कॉमा एल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से यह पांच इकाई की दूरी पर है और वाई अक्ष के अनुदिश है, तो माना, माना हमें क्या मानना था, तो यह जो तार है, समर्थक तार जो है, 30 मीटर दूरी पर, दूरी पर, दूरी पर, मध्य से 30 मीटर दूरी पर, माना मध्य से 30 मीटर दूरी पर, ऐसे मान लेते हैं, माना मध्य से, मध्य से 30 मीटर दूरी पर, दूरी पर, दूरी पर सड़क से जुड़े, सड़क से जुड़े, सड़क से जुड़े समर्थक, समर्थक तार की लंबाई, तार की लंबाई बराबर में हमने क्या माना था, एल माना था। अच्छा, चूंकि यह परवलय वाई अक्ष पर स्थित है, वाई अक्ष के अनुदिश है, और क्या है, मूल बिंदु से पांच इकाई दूरी पर है, पांच मीटर ऊंचाई पर है ना, तो वाई अक्ष के अनुदिश, वाई अक्ष के अनुदिश, अनुदिश परवलय का समीकरण यहाँ क्या हो जाएगा? तो परवलय का समीकरण एक्स स्क्वायर बराबर में फोर ए, चूँकि वाई अक्ष पे पाँच इकाई दूरी पर है तो यहाँ पे आ जाएगा वाई माइनस फाइव, यही ना आ जाएगा आपका, समझ गए। चलिए अब इसमें कुछ नाम देते हैं। चलिए यहाँ पे ओ देते हैं, यहाँ पे ए देते हैं, ये बी, ये सी और ये डी। चलिए तो यहाँ पे सी के नियामक की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी सौ है और ये आपका तीस है, तो सौ कॉमा तीस हो जाएगा यहाँ का, ठीक है। यहाँ का नियामक सौ कॉमा तीस, चूँकि परवल है, परवल है सौ कॉमा तीस से गुजर रहा है, तीस से गुजर रहा है, तो यहाँ से हम लोग x के जगह पे हम लोग रख सकते हैं सौ, तो सौ का स्क्वायर और बराबर में फोर ए वाई की जगह पे कितना रख रख सकते हैं, तो तीस, तीस माइनस पाँच। चलो यहाँ पे सौ का स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे सौ पे एक पे कितना जीरो लग जाएगा, चार जीरो, और यहाँ घटेगा तो पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, ठीक है, तो सौ ए, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका ए का मान सौ आ जाएगा, है ना, समझ रहे हैं ना। ए का वैल्यू आपका आ गया सौ, ए का वैल्यू आ गया सौ, ए का वैल्यू आ गया सौ, ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर, ए का मान रखने पर, तो यहाँ क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर में, देखिए ए का मान रखोगे सौ तो सोचोगे चार सौ हो जाएगा और ब्रैकेट के अंदर वाई माइनस फाइव, चूंकि डी तीस कॉमा एल परवलय पर, परवलय पर स्थित बिंदु है, स्थित बिंदु है, तो उस, उसको ये भी संतुष्ट करेगा। चलिए तो एक्स और वाई की जगह यही रख देते हैं, यानी कि 30 का स्क्वायर बराबर में 400 ब्रैकेट में y की जगह क्या आ जाएगा L, तो L माइनस फाइव। चलो यहाँ पे हो जाएगा तीन, तीस का स्क्वायर नौ सौ और बराबर में चार सौ एल माइनस फाइव, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, समझ रहे हैं ना, यानी कि यहाँ से आ जाएगा नाइन बाई फोर बराबर में L plus L minus five, minus का फाइव इधर आके तो नाइन बाई फोर और प्लस में फाइव, यानी कि यहाँ से एल बराबर आ जाएगा पंचों का बीस चार बीस और नौ कितना हो जाएगा उनतीस बट्टा चार, यानी कि सात पूर्णांक एक बट्टा चार मीटर यहाँ से हमें तार की लंबाई निकल जाएगी, समर्थक तार की लंबाई। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया। इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और बताएंगे कि हमारे वीडियोज आपको कैसे लगते हैं। और इससे रिलेटेड लिंक के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, हर एक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में अदर वीडियो के लिंक दिए रहते हैं, अदर चैप्टर के लिंक दिए होते हैं। और इससे रिलेटेड और भी अगर आप ये सब चीज़ इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहते हैं तो उस मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। Thanks for watching the video.